सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।
Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। आज इस वीडियो में हम KVS के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं तो आपसे सॉरी बोलना चाहता हूं, आपका रिप्लाई मैं नहीं दे पाया कमेंट बॉक्स में, लेकिन आज मैं आपके कमेंट्स भी पढ़ूंगा और साथ में बताऊंगा भी कि कैसे आप अप्लाई करें, अच्छे तरीके से अप्लाई कैसे करें ताकि कोई गलती नहीं रहे। और ये विशेष वीडियो में लेके आया हूं ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई गलती नहीं हो। आप एक दिन में पूरा फॉर्म भर सकते हैं, पेमेंट तक कर सकते हैं। और इतनी अच्छी ये साइट चलती है कि दिल खुश हो जाता है। बहुत ही अच्छी चलती है क्योंकि ये बीटेट और यूपीटेट का साइट नहीं है और भीड़ भी थोड़ी सी कम है। अगर आप अच्छी तैयारी करते हैं तो निश्चित ही KVS में सीट आपका पक्का होगा। तो चलते हैं हम लोग। सबसे पहले मैं अप्लाई के बारे में बता देता हूं कि क्या-क्या आपके पास होना चाहिए और क्या विशेष है कि तेजी से आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद आपके क्वेश्चन पढ़ूंगा और एक एक चीज बताऊंगा कि आप कैसे अप्लाई करें, पीजीटी के लिए क्या चाहिए, सीटेट कब अनिवार्य, आप अपेयरिंग में है तो भर सकते हैं कि नहीं, क्या होगा क्या नहीं, एवरीथिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अप्लाई पे क्लिक करूं, ये रहा अप्लाई। ओके, अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको तो इतना तो पता ही है कि आपको क्या भरना है। ओके, एक मैं इसको बताता हूं कि अगर तेजी से डे, डेट कैसे भरना है, तो सिंपली फंडा है, अगर डेट भरना है आपको, डेट ऑफ बर्थ, तो ये देखिए ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे तो लेट होगा। आपको सिंपली एक क्लिक करना है यहाँ पे, तो ये सत्रह आ गया यानी सन, इसको भी सिंपली क्लिक क्लिक कीजिए एक बार और, और यहाँ से आप जो भी सन सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं मुझे सेलेक्ट करना है 90, फिर इसमें जो मंथ चाहिए वो सेलेक्ट कीजिए, फिर जो डेट चाहिए वो सेलेक्ट कीजिए, और ये आपका बन के तैयार, मतलब आप डेट ऑफ बर्थ भर लिए। और आपको क्या चाहिए इसमें, इसमें आप जब भरिएगा तो ईमेल एड्रेस वगैरह मोबाइल नंबर तो आपके पास होना ही चाहिए। और आपका एक क्वेश्चन था किसी का कि एक साथ अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। जी हाँ, आपको अगर भरना है पीजीटी टीजीटी दोनों एक साथ, तो दोनों एक साथ ही भरे। अगर, लेकिन एक और बात बता दूं, अगर दोनों आप एक साथ भरते हैं और सोचते हैं कि सात सौ पचास रुपये में हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। दो भर रहे हैं तो आपको देने होंगे पूरे पंद्रह सौ, तो इसका पेमेंट भी आपको फुल देना होगा। लेकिन आप आराम से भर सकते हैं। जैसे यहाँ क्लिक किया, मतलब क्लिक करके ही मैं दिखा देता हूँ लाइव, ताकि कोई सस्पिशन नहीं रहे आप लोगों को।
ये देखिए यहाँ से आप सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं जिसके लिए आपको चाहिए, जैसे फिजिक्स के लिए चाहिए तो फिजिक्स सेलेक्ट कर सकते हैं, और दूसरे के लिए भी आपको अप्लाई करना है तो मैं आपको उसको भी दिखा देता हूँ। सॉरी, यहाँ मैं मैथ कर लेता हूँ, जो फिजिक्स है तो मैथ ही होगा ना अप्लाई। तो ये हो गया फिजिक्स और मैथ। कुछ लोगों ने पूछा था कि सर फिजिक्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, अगर फिजिक्स आपका एमएससी वगैरह जो भी है तो आप फिजिक्स के लिए अप्लाई निश्चित ही कर सकते हैं, लेकिन परसेंटेज पे आप लोग ध्यान रखिएगा, 50% होना चाहिए आपका। कुछ लोगों का प्रॉब्लम था कि कैसे भरें, तो आपको सिंपली आप ले लीजिएगा जो भी आपके पास मार्कशीट या सर्टिफिकेट है वो ले लीजिएगा, और यहाँ आपको कुछ नहीं भरना, पासिंग ईयर आपको डालना है। पासिंग ईयर के बाद आपको डालना है किस बोर्ड से है और कितना परसेंट आया हुआ है। फिर यहाँ जाते हैं तो आपको सिंपली सेम वही सबका भरना है। डिप्लोमा, अब डिप्लोमा के बारे में जैसे कंप्यूटर वगैरह आपने किया है डिप्लोमा तो उसको यहाँ डाल सकते हैं। फिर ग्रेजुएशन में अगर जाते हैं तो ग्रेजुएशन में आपको ये सेलेक्ट करना है कि बीएससी है, बीकॉम है, क्या है, नहीं तो अदर्स डाल देंगे आप। और वहाँ ठीक सन, और यहाँ आपको हो जाएगा आपका बोर्ड, ये आपका इंस्टीट्यूट बोर्ड जो भी है वो यूनिवर्सिटी, उसको डालना है। फिर यहाँ परसेंटेज हो जाएगा। सीटेट में हल्का सा चेंजिंग है, ये देखिए ये आपका डीएड। और एक और चीज़ है कि इसमें आपको जो नहीं फिल करना वो नहीं फिल कर सकते हैं। जैसे आपने डीएड नहीं किया तो छोड़ दीजिए, बीएड आपका है तो बीएड का यहाँ आप क्या करेंगे, ईयर भरेंगे, फिर भरेंगे, क्या भरेंगे यहाँ पे, जिस यूनिवर्सिटी से वो भरेंगे, और जितना परसेंट मार्क्स है वो भरेंगे। और सीटेट अगर फर्स्ट पेपर नहीं है आपका तो सेकंड पेपर भरिए, तो सेकंड पेपर जिस ईयर में क्वालिफाइड हुए हैं वो, और जितना आपको मार्क्स मिला है वो भरना है आपको। क्लियर? 107 मिला 107, 110 मिला 110 भरिए। और अगर आप पीजीटी के लिए कर रहे हैं तो ये जरूरी नहीं है, सीटेट जरूरी नहीं है, आप इसको छोड़ दें। टीजीटी, अगर आप टीजीटी यानी आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट है और टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सीटेट आपके लिए जरूरी नहीं है। तो उसके बाद आपको एग्री एंड कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद नया पेज आता है, नए पेज में आपको फोटो चाहिए। चलिए उसको भी मैं एक बार दिखा देता हूं कितने केबी का होना चाहिए फोटो और क्या होना चाहिए। ये पहला स्टेप हो जाएगा, उसके बाद दूसरा स्टेप में आपका फोटो वाला होगा और तीसरे स्टेप में पेमेंट हो जाएगा। ये स्टेप टू ऐसे खुलेगा आपका, स्टेप टू पे जाएंगे तो यहाँ देखिए, यहाँ आपको वो रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा जो आपका था, जो स्टेप वन में था। फिर आपको यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा और यहाँ कैप्चा जो ऊपर में है वही डालना होगा। इसमें एक और बात बता देता हूँ, ये सब कैपिटल लेटर में होते हैं तो आप कैपिटल लेटर ही डालिएगा जितना बार कैप्चा आपसे मांगा जाएगा। फिर यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद आपको फोटो के लिए बोला जाएगा, तो मैं फोटो भी दिखा देता हूँ। तो ये रहा आपका फोटो। तो यहाँ पे आपको 50 केबी का मैक्सिमम फाइल 50 केबी से कम का होना चाहिए फोटोग्राफ, और सिग्नेचर भी 20 केबी से कम होना चाहिए। फोटोग्राफ्स 50 केबी से कम होना चाहिए, सिग्नेचर 20 केबी से कम होना चाहिए। यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करना है तो यहाँ पे आपका फोटो आ जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ चूज फाइल पे क्लिक करना है तो आप सिग्नेचर अपना सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ सिग्नेचर आ जाएगा और सबमिट स्टेप टू यहाँ सबमिट करते हैं। उसके बाद आपका लास्ट स्टेप आएगा जो पेमेंट से संबंधित होगा, तो वो पेमेंट कर दीजिएगा, तो आपका स्टेप थ्री क्लियर। उसके बाद आप क्या करेंगे, के बाद आप यहाँ पे जनरेट कंफर्मेशन पेज पे क्लिक करके लॉगिन करके, वैसे ही लॉगिन करके आप कंफर्मेशन पेज कर लीजिएगा, जनरेट कंफर्मेशन पेज कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे final print out of application पे क्लिक करके फाइनल प्रिंट आउट एप्लीकेशन ले लीजिएगा। अब चलते हैं आपके कमेंट पे जो जिसका जवाब मैंने नहीं दिया था, तो चलिए आपके कमेंट पे चलते हैं हम लोग। पहला कमेंट है रीना सिंह का, सर मेरा फिजिक्स ऑनर्स है और मैंने फिजिक्स साइंस से बीएड किया है, लेकिन सीटेट का एग्ज़ाम नहीं दिया है, क्या मैं एलिजिबल हूँ? देखिए मैं पहले बता दूँ, अगर आप सीटेट नहीं है तो टीजीटी नहीं भर सकते हैं, लेकिन अगर आप अगर आपने पीजी किया है तो आप भर सकते हैं पीजीटी के लिए। अगला क्वेश्चन है अलका गुप्ता का, इनका बीटेट से संबंधित है। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूं। यह है स्पेशल बीएड क्या होता है? स्पेशल बीएड स्पेशल लोगों के लिए होता है, स्पेशल चाइल्ड के लिए। स्पेशल चाइल्ड तो जानते होंगे, विशिष्ट, विशिष्ट मीन्स जिसको कोई प्रॉब्लम हो फिजिकल वगैरह जो भी वो होते हैं, उनके वो स्पेशल बीएड करते हैं, जिससे मतलब असमर्थ हो किसी में आँख वगैरह से इस सब में। संजीव कुमार, इनका प्रश्न है, सर पीजी क्वालिफाई है, बीएड अपेयरिंग है। देखिए सबका परसेंटेज उसमें डालना है, तो आप अपेयरिंग में तो नहीं है डाल सकते, पीजीटी के लिए परसेंटेज उसमें डालना है। पीजीटी के लिए भी सीटेट होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। पीजीटी आप भरना चाहते हैं तो पीजी है तो भर सकते हैं।
सर क्या केवीएस में फॉर्म भरने के लिए साइंस के, संतोष कुमार सिंह का है, सर क्या केवीएस में फॉर्म भरने के लिए साइंस के सब्सिडी में भी 50% होना चाहिए? देखिए साइंस आप अगर टीजीटी के लिए पूछ रहे हैं तो आप ऑनर्स पेपर का ही परसेंटेज तो सब जगह डालते हैं, तो उसमें कोई लेना देना नहीं है। सीटेट क्वालिफाई होना जरूरी है क्या sir? Please reply. CTET, CTET मैंने बताया टीजीटी और प्राइमरी के लिए तो जरूरी है, लेकिन पीजीटी के लिए नहीं है। अगर पीजी हैं आप तो भर सकते हैं, पीजीटी वाली। सर पीजी पेयरिंग अप्लाई कर सकते हैं आप, टीजीटी कर सकते हैं अगर सीटेट है तो, पीजी नहीं कर सकते, पीजीटी नहीं कर सकते। फिजिक्स ऑनर्स वालों के लिए तो ऑप्शन नहीं है ना मैथ में ना साइंस में रिगार्डिंग टू टीजीटी। देखिए संजीव जी, जहां तक ऐसा क्लियर कहीं नहीं लिखा गया है कि टीजीटी के लिए जो फिजिक्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर मैथ का है तो मैं यही कहूँगा कि आप अप्लाई कर दें मैथ के रिगार्डिंग, और उसमें अगर आपके साथ मैथ हो और केमिस्ट्री हो और अब फिजिक्स अगर आपका होता है तो। सर पीजीटी और टीजीटी दोनों एक साथ भर सकते हैं या अलग अलग? दोनों एक साथ भरिए आप। और अनुराग रंजन, अनुराग रंजन जी शायद आपसे मेरी बात हुई थी आज, तो आपको शायद नंबर भी मिल ही गया होगा। और मुझे नहीं लगता कोई प्रश्न बचता है, प्रश्न बचेगा तो इस वीडियो में फिर से कमेंट कीजिए, मैं ट्राई करूंगा जवाब देने के लिए। और फॉर्म आज कल में डाल दीजिए क्योंकि 17 तारीख लास्ट डेट है। Okay, thanks for watching this video, bye bye.